Hello everyone, welcome to Naukri Aspirant. उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक हैं। दोस्तों, हम आपके लिए SSC GD Constable की ब्रह्मास्त्र सीरीज लेकर आए हुए हैं। इस सीरीज में हम आपके साथ हिंदी विषय के 2500 प्लस क्वेश्चन की तैयारी करेंगे। आज हम आपके साथ तीन प्रीवियस पेपर क्वेश्चन सोल्व करेंगे। तो चलिए पहले देखेंगे तीन मार्च 2019 की शिफ्ट थर्ड के एमसीक्यू। जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। साथ ही आप हमारी वेबसाइट www.naukriaspirant.com पर जाकर विजिट करके पीडीएफ और नोट्स ले सकते हैं। आप हमारे सोशल प्लेटफॉर्म के साथ भी जुड़ सकते हैं जिनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो जल्दी से वीडियो को शेयर कर दो और लाइक का बटन दबा दो, फिर हम अपने आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। तो आज का हमारा पहला प्रश्न है, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। राजा हर्षवर्धन खालिस्तान करके लौटे, तो क्या करके लौटे? हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर दिग्विजय। आगे बढ़ते हैं, दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। तालाब, तो बताइए इसका क्या होगा? हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी पोखर। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो एक ही राग अलापना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो हमारा सही जवाब होगा एक ही बात बार बार कहना, ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं, दिए गए शब्द का विलोम चुने। खरा, तो हमारा सही जवाब क्या होगा चारों ऑप्शन में से? ऑप्शन ए खोटा। आगे बढ़ते हैं, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो बताइए चारों में से कौन सा हमारा ठीक है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर अभिषेक। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, आपकी नौ बजे जीके की क्लास होगी, आपको वो क्लास भी लेनी है। आगे बढ़ते हैं, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो बताइए चारों में से कौन सा ठीक है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए विस्तार। आगे बढ़ते हैं, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। पुराने समय में कपोत एक बहुत ही अच्छा संदेशक माना जाता था। तो बताइए कपोत को और क्या बोलते हैं? आपके पास चार ऑप्शन है। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री कबूतर। कपोत का पर्यायवाची कबूतर होता है। आगे बढ़ते हैं, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। अच्छे चरित्र वाला, क्या होगा? अच्छे चरित्र वाला? ऑप्शन सी, चरित्रवान। वेरी गुड। आगे रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। मनुष्य को अपनी डैश नहीं छोड़नी चाहिए, तो क्या नहीं छोड़नी चाहिए? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, मनुष्यता नहीं छोड़नी चाहिए। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। मैं कलम से चिट्ठी डैश रहा हूं, तो क्या आएगा? हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, लिख रहा हूं। दोस्तों, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते हैं तो आप हमारी वेबसाइट www.naukriaspirant.com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। यह हमारी वेबसाइट का लोगो है। यहाँ से आप upcoming exam, for example G D H, TET, C TET, any one कोई भी एग्जाम हो उसकी तैयारी यहाँ से कर सकते हैं। यहाँ से आपको हर सब्जेक्ट के एमसीक्यू और क्यूज मिल जाएंगे। यहाँ से आप हर स्टेट वाइज एग्जाम की तैयारी भी कर सकते हैं। तो चलिए हमारा अगला प्रश्न है, रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। भगवान सबका डैश करे, तो बताइए। हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, भगवान सबका भला करे। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। अच्छे आभूषणों के द्वारा शरीर की शोभा बढ़ जाता है, तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, बढ़ जाता है। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित गद्यांश के रिक्त स्थानों की पूर्ति गद्यांश के नीचे दिए गए प्रश्नों के अनुसार कीजिए। तो चलिए पहले पढ़ते हैं इसको। होली के पर्व के पीछे एक लोकप्रिय पौराणिक डैश है। हिरण्यकश्यप एक राक्षस राजा था। उसका एक बेटा था जिसका नाम प्रहलाद था। डैश भगवान विष्णु का वह विष्णु का भक्त था। ये बात भक्त था। ये बात उसके पिता को पसंद नहीं थी। पिता के कई बार डैश करने के बाद भी प्रहलाद ने अपनी विष्णु भक्ति नहीं छोड़ी। हिरण्यकश्यप ने अपने ही बेटे को कई तरह की सजाएं दी। डैश ईश्वर की कृपा से वह हर बार बच जाता था। एक दिन क्रोधित डैश हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका को अपने बेटे का वध करने के लिए बुलाया। तो चलिए पहले देखते हैं हमारी फर्स्ट लाइन। होली के पर्व के पीछे एक लोकप्रिय पौराणिक डैश है, तो क्या है? दर्शन, निबंध, कविता, कथा। तो हमारा सही जवाब ऑप्शन फोर, पौराणिक कथा है। आगे बढ़ते हैं। हिरण्यकश्यप एक राक्षस राजा था। उसका एक बेटा था जिसका नाम प्रहलाद था। डैश भगवान विष्णु का भक्त था। तो क्या आएगा? दर्शन, निबंध, कविता, नहीं सॉरी, उसने, उन्होंने, वह, वे। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, वह भगवान विष्णु का भक्त था।
ये बात उसके पिता को पसंद नहीं थी। पिता के कई बार डैश करने के बाद भी प्रहलाद ने अपनी विष्णु भक्ति नहीं छोड़ी। तो क्या करने के बाद भी? दुलार करने, निवेदन करने, प्यार करने, समझाने। तो हमारा सही जवाब होगा पिता के कई बार समझाने के बाद भी, ऑप्शन फोर। हिरण्यकश्यप ने अपने ही बेटे को कई तरह की सजाएं दी। डैश ईश्वर की कृपा से हर बार बच जाता था। तो कौन बच जाता था? परंतु, अतः, इसलिए, क्योंकि। तो हमारा सही जवाब होगा परंतु वह हर बार ईश्वर की कृपा से बच जाता था। एक दिन क्रोधित डैश हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका को अपने बेटे का वध करने के लिए बुलाया। तो क्या आएगा इसमें? बनकर, होकर, लगकर, चलकर। तो हमारा सही जवाब होगा क्रोधित होकर, ऑप्शन बी। चलिए एक बार ऑप्शन के साथ इसको पढ़ लेते हैं। होली के पर्व के पीछे एक लोकप्रिय पौराणिक कथा है। हिरण्यकश्यप एक राक्षस राजा था। उसका एक बेटा था जिसका नाम प्रहलाद था। वह भगवान विष्णु का भक्त था। ये बात उसके पिता को पसंद नहीं थी। पिता के कई बार समझाने के बाद भी प्रहलाद ने अपनी विष्णु भक्ति नहीं छोड़ी। हिरण्यकश्यप ने अपने ही बेटे को कई तरह की सजाई दी, परंतु ईश्वर की कृपा से वह हर बार बच जाता था। एक दिन क्रोधित होकर हिरण्यकश्यप ने अपनी बहन होलिका को अपने बेटे का वध करने के लिए बुलाया। चलिए हम अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो रंगा रंगा सियार मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो बताइए क्या होगा उसका सही जवाब? चार ऑप्शन है। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर धोखेबाज, रंगा सियार धोखेबाज। आगे बढ़ते हैं। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। विपदा। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी आपदा। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। लेख की नकल। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी लेख की नकल प्रतिलिपि। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। विद्यालय में पढ़ाई करने के लिए अनेकों छात्र आए हुए थे। तो किसमें त्रुटि है?
ऑप्शन बी, अनेकों छात्र की जगह अनेक छात्र आएगा। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। मुख्य अतिथि का एक फूल की माला पहनाकर स्वागत किया गया। तो बताइए किसमें त्रुटि है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, एक फूल की माला, इसमें त्रुटि है। एक फूल की माला नहीं होती, फूलों की एक माला होती है। आगे बढ़ते हैं। दिए गए शब्द का विलोम चुने। ऐश्वर्य, तो उल्टा होगा इसका दरिद्रता, ऑप्शन फोर। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। धरणी पर बहुत सारी प्राकृतिक घटनाएं होती रहती है। तो क्या होता है धरणी यानी यहाँ पर धरती, तो धरती का पर्यायवाची इसमें क्या है? ऑप्शन ए, पृथ्वी पर बहुत सारी प्राकृतिक घटनाएं होती रहती है। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। कबीर बहुत सी भाषाएं जानता है। तो क्या आएगा? कबीर क्या है? ऑप्शन थ्री, कबीर बहुभाषाविद है, यानी कबीर बहुभाषाविद है। चलिए अब हम देखते हैं अपनी पाँच मार्च 2019 के सिर्फ फर्स्ट के एम की एम सी क्यू। तो हमारा पहला प्रश्न है, दिए गए शब्द का विलोम चुने। प्रहार, तो इसका उल्टा क्या होगा? ऑप्शन फोर, रक्षा। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। राम शक्ति के उपासक थे। तो हमारा सही जवाब होगा ऑप्शन थ्री, शाक्त। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। डैश कितना सुंदर दृश्य है। ऑप्शन थ्री, वाह कितना सुंदर दृश्य है। आगे बढ़ते हैं। इसमें भी रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है। भूखे को खाने के लिए डैश दो, तो क्या दो भूखे को? ऑप्शन बी, भूखे को खाने के लिए भोजन दो। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। तो देखिए, जिसमें सहन शक्ति हो उसको क्या बोलेंगे?
ऑप्शन बी, सहिष्णु। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। कुबेर बड़ी ही मतलबी इंसान है, उसका दिमाग सातवें आसमान पर रहता है। तो किसमें है त्रुटि? ऑप्शन बी, कुबेर बड़ी ही, यहाँ पर बड़ा ही आएगा। आगे बढ़ते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो बताइए चारों में से कौन सा ठीक है? ऑप्शन थ्री, विशेषण। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। अच्छे कर्म नष्ट नहीं होते हैं। तो हमारा सही जवाब होगा अच्छे कर्म अनश्वर है। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो भैंस के आगे बीन बजाना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, वेरी गुड, मूर्ख के सामने ज्ञान की बातें करना। आगे बढ़ते हैं। तो इसमें बताइए रिक्त स्थान में क्या आएगा? मोहन डैश अर्पिता हंस रहे हैं। तो क्या आएगा चारों में से? तो हमारा सही जवाब है मोहन और अर्पिता हंस रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। इंद्र, तो बताइए इंद्र को क्या बोलेंगे? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन फोर, सूरपति। आगे बढ़ते हैं। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। सतर्कता, तो इसका क्या होगा? ऑप्शन बी, सावधानी। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। शीर्षक का चयन करते समय अनुच्छेदों का निहित भागों और विचारों की परख कर लेनी चाहिए। तो किसमें त्रुटि है? ऑप्शन फोर। आगे बढ़ते हैं। सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। तो बताइए चारों में से कौन सा ठीक है हमारा? ऑप्शन फोर, अध्ययन। आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। सूरदास जी जन्म से अंधे थे, तो क्या आएगा? ऑप्शन फोर, जन्मांध। जन्म से अंधा, जन्मांध। आगे बढ़ते हैं। दिए गए शब्द का विलोम चुने। सदाचार, ऑप्शन ए, दुराचार। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए जिसकी बुद्धि कम हो, उसको क्या बोलेंगे? ऑप्शन फोर, मंद बुद्धि। आगे बढ़ते हैं। रिक्त स्थान को भरने के लिए उपयुक्त शब्द का चयन करें। गाय पेड़ डैश बंधी है, तो गाय पेड़ से बंधी है, ऑप्शन बी। आगे बढ़ते हैं। बताइए किसमें त्रुटि है? किसी ने ठीक ही कहा है कि जो सोता है वह खोती है, तो ऑप्शन ए, वह खोती है, इसमें त्रुटि है, वह खोता है आएगा। आगे बढ़ते हैं। चलिए हमारे इस गद्यांश को पढ़ते हैं और इसके रिक्त स्थान को भरते हैं। दीपवा दीपावली भारत में डैश जानने वाला सबसे बड़ा त्यौहार है। हर साल इस पर्व को कार्तिक डैश में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इस त्यौहार के आने के डैश दिन पहले ही इसकी तैयारी आरंभ हो जाती है। लोग अपने घरों में साफ सफाई और रंग रोगन का काम डैश कर देते हैं। इस दिन घरों और बाजारों में डैश सजाया जाता है। तो पहले देख लेते हैं हमारी फर्स्ट लाइन। दीपावली भारत में डैश जाने वाला सबसे बड़ा त्योहार है। मनाई, रचाया, मनाया, बनाया। तो ऑप्शन थ्री, मनाया जाने वाला सबसे बड़ा त्योहार है। हर साल इस पर्व को कार्तिक डैश में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। दिन, सप्ताह, माह, वर्ष। ऑप्शन थ्री, कार्तिक माह में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इस त्योहार के आने के डैश दिन पहले ही इसकी तैयारी आरंभ हो जाती है। हर, एक, सब, कुछ। तो हमारा सही जवाब क्या होगा? ऑप्शन फोर, कुछ दिन पहले ही तैयारी शुरू हो जाती है, आरंभ हो जाती है। लोग अपने घरों में साफ सफाई और रंग रोगन का काम डैश कर देते हैं। तो क्या कर देते हैं? समाप्त, अच्छा, आरंभ, खराब। तो ऑप्शन थ्री, आरंभ कर देते हैं। आगे बढ़ते हैं। इस दिन घरों और बाजारों को डैश सजाया जाता है। तो कैसा? गंदा, खूब, खराब, कम। तो हमारा सही जवाब क्या होगा?
ऑप्शन बी, खूब सजाया जाता है। चलिए एक बार ऑप्शन के साथ इसको हम पढ़ लेते हैं। दीपावली भारत में मनाया जाने वाला सबसे बड़ा त्योहार है। हर साल इस पर्व को कार्तिक माह में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। इस त्योहार के आने के कुछ दिन पहले ही इसकी तैयारी आरंभ हो जाती है। लोग अपने घरों में साफ सफाई और रंग रोगन का काम शुरू कर देते हैं या आरंभ कर देते हैं। इस दिन घरों और बाजारों को खूब सजाया जाता है। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ। तो बताइए इस मुहावरे का अर्थ बताना में मक्खन लगाना। तो बताइए मक्खन लगाना इसका मतलब क्या होगा? ऑप्शन थ्री, चापलूसी करना। आगे बढ़ते हैं, अब हम बढ़ते हैं शिफ्ट सेकंड के एमसीक्यू पर। दोस्तों जिन बच्चों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। तो हमारा पहला प्रश्न है, दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। यह मेरा सौभाग्य है कि आप मेरे घर पधारे और आपका दर्शन हुआ। तो बताइए किसमें त्रुटि है? ऑप्शन ए में, आपके दर्शन हुए, ऐसे आएगा। आगे बढ़ते हैं, चलो इस गद्यांश को भी पढ़ते हैं और इसके भी एम रिक्त स्थानों को देखते हैं। डिजिटल इंडिया एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसका डैश भारत को एक बेहतर राष्ट्र बनाना है। ये डैश देश के जाने माने उद्योगपतियों की उपस्थिति में 1 जुलाई 2005 को इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में शुरू किया गया। 2019 तक इसके पूरा होने की डैश है। डिजिटल इंडिया का विजन तीन प्रमुख क्षेत्रों पर डैश है। ये है डिजिटल इंडिया ढांचा, मांग पर संचालन एवं सेवाएं और डैश का डिजिटल सशक्तिकरण। तो चलिए पहले देखते हैं हमारी फर्स्ट लाइन। डिजिटल इंडिया एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसका डैश भारत को एक बेहतर राष्ट्र बनाना है। तो लक्ष्य, इच्छा, साधन, अभिलाषा। तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन ए, जिसका लक्ष्य। आगे बढ़ते हैं, भारत को एक, ये हो गया, ये डैश देश के जाने माने उद्योगपतियों की उपस्थिति में 1 जुलाई 2005 को इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में शुरू किया गया। तो क्या? वायुयान, महायान, हीनयान, अभियान। तो हमारा सही जवाब है ये अभियान।
2019 तक इसके पूरा होने की डैश है, तो क्या? उम्मीद, निर्देश, निवेदन, आदेश। तो 2019 तक इसका पूरा होने की उम्मीद है, ऑप्शन ए। आगे देखते हैं। डिजिटल इंडिया का विजन तीन प्रमुख क्षेत्रों पर डैश है, तो क्या आएगा? पठित, लिखित, सूचित, केंद्रित। तो तीन प्रमुख क्षेत्रों पर केंद्रित है, ऑप्शन फोर हो गया। ये है डिजिटल इंडिया ढांचा, मांग पर संचालन एवं सेवाएं और डैश का डिजिटल सशक्तिकरण। तो चलिए इसमें क्या आएगा? नागरिकों, कल कारखानों, लघु उद्योगों, सामान्य वस्तु। तो ऑप्शन ए नागरिकों के। आगे बढ़ते हैं, चलिए अब इसको ऑप्शन के साथ देख लेते हैं। डिजिटल इंडिया एक ऐसा प्रोजेक्ट है जिसका लक्ष्य भारत को एक बेहतर राष्ट्र बनाना है। ये अभियान देश के जाने माने उद्योगपतियों की उपस्थिति में 1 जुलाई 2005 को इंदिरा गांधी इंडोर स्टेडियम में शुरू किया गया। 2019 तक इसके पूरा होने की उम्मीद है। डिजिटल इंडिया का विजन तीन प्रमुख क्षेत्रों पर केंद्रित है। ये है डिजिटल इंडिया ढांचा, मांग पर संचालन एवं सेवाएं और नागरिकों का डिजिटल सशक्तिकरण। चलिए अब हम अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब हमारे अगले प्रश्न में त्रुटि बतानी है। ग्रीष्म ऋतु के आते ही अनाज खरीदने की व्यवस्था किया जाता है, तो किसमें त्रुटि है? ऑप्शन बी किया जाता है। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। विज्ञान से संबंध रखने वाला क्या बोलेंगे उसको? हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री वैज्ञानिक। आगे बढ़ते हैं। दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। सूरजकुंड से प्रतिवर्ष बड़ा मेला लगता है, तो ऑप्शन बी सूरजकुंड से नहीं सूरजकुंड में। आगे बढ़ते हैं। इसमें रिक्त स्थान बताना है। वह खाना डैश चुका है, तो ऑप्शन बी वह खाना खा चुका है। आगे बढ़ते हैं। दिए गए शब्द के पर्यायवाची शब्द का चयन करें। न्यून, तो न्यून का क्या होगा? ऑप्शन बी कम। आगे बढ़ते हैं।
अब इसमें बताना है जो रेखांकित खंड है, उपयुक्त विकल्प। विजय ने अजय का बहुत तिरस्कार किया, तो तिरस्कार की जगह क्या आएगा? विजय ने अजय का बहुत अपमान किया, ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं, दिए गए शब्द का विलोम चुने। साध्य, ऑप्शन ए असाध्य आएगा। आगे बढ़ते हैं, दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए उपयुक्त विकल्प का चयन करें। लक्ष्मण राम को अपना भ्राता मानता है, तो क्या आएगा? ऑप्शन फोर, राम को अपना भाई मानता है, भ्राता का मतलब भाई होता है। अब इसमें बताना है, तालिका में अनेक प्रकार के वर्णन किया गया है, तो ऑप्शन ए, तालिका का मतलब होता है सारणी, सारणी में अनेक प्रकार के वर्णन किया गया है। आगे बढ़ते हैं, रिक्त स्थान बताना है। सफेद रंग डैश का प्रतीक है, तो किसका प्रतीक है? ऑप्शन थ्री, सफेद रंग शांति का प्रतीक है। आगे बढ़ते हैं, इसमें भी रिक्त स्थान बताना है। राम आजकल घर डैश से आता है, तो कैसे आता है? ऑप्शन थ्री, देर से आता है। आगे बढ़ते हैं, दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द दीजिए। दोपहर के सम, पहले का समय क्या होगा? हमारा सही जवाब है ऑप्शन थ्री, अपराह्न, दोपहर के से पहले का समय। आगे बढ़ते हैं, शब्द का विलोम चुने। आधार, क्या होगा इसका? ऑप्शन ए, निराधार। आगे बढ़ते हैं, पर्यायवाची शब्द बताना है। पार्वती का ऑप्शन थ्री, गौरी। आगे बढ़ते हैं, सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। बताइए चारों में से कौन सा ठीक है? तो कौन सा होगा? ऑप्शन थ्री, तोपची। आगे बढ़ते हैं, इसमें भी सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें। चारों में से बताइए कौन सा ठीक है? तो हमारा सही जवाब है ऑप्शन बी, ना समझी। आगे बढ़ते हैं, अब बताना है मुहावरे का अर्थ व्यक्त करना है। गंगा नहाना, बताइए चारों में से कौन सा ठीक है? ऑप्शन थ्री, कठिन कार्य पूरा होना। आगे बढ़ते हैं, अब इसमें भी रिक्त स्थान बताना है आपको। अतिथि का फूलों की डैश से स्वागत किया गया, तो क्या आएगा? फूलों की माला, ऑप्शन थ्री से स्वागत किया गया। आगे बढ़ते हैं, अब इस मुहावरे का अर्थ व्यक्त करना है, बताइए। मक्खियां मारना, तो क्या होगा?
ऑप्शन ए, बेकार बैठना। दोस्तों, आज को हम, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना न भूलें। साथ ही साथ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thanks for everyone, bye bye, take care.